आज की वीडियो में इतिहास से संबंधित 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं, ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? बताइएगा, ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? उस्ताद ईसा। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट हो जाएगा, उस्ताद ईसा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, अजमेर में किस सूफी फकीर की दरगाह है? बताइएगा दोस्तों, अजमेर में किस सूफी फकीर की दरगाह है? Moinuddin Chishti. Option number three correct हो जाएगा, मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिएगा, भारत में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किसने किया? बताइएगा, भारत में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किसने किया? Lord Cornwallis. ऑप्शन नंबर चार करेक्ट हो जाएगा, लॉर्ड कार्नवालिस ने किया था। क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? बताइएगा, नालंदा विश्व विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन नंबर दो करेक्ट हो जाएगा, कुमार गुप्त ने की थी। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त ने की थी। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिएगा, बंग भंग आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? क्वेश्चन नंबर पाँच, बंग भंग आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? Gopal Krishna Gokhale. Option number दो करेक्ट हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छः देखिएगा, राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बताइएगा दोस्तों। Lord Ripon, Lord Chelmsford, Lord Curzon. दोस्तों इस इनमें से कोई नहीं। राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का गवर्नर जनरल कोई नहीं था। इनमें से ऑप्शन नंबर चार करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देखिएगा, हम्पी के विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसने कराया? बताइएगा दोस्तों, हम्पी के विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसने कराया? कृष्णदेव राय ने। ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा, कृष्णदेव राय ने करवाया था।
क्वेश्चन नंबर आठ देखिएगा, ब्रिटिश भारत का प्रथम वायसराय था। क्वेश्चन नंबर आठ, ब्रिटिश भारत का प्रथम वायसराय था लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट हो जाएगा, लॉर्ड कैनिंग। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं, संवाद कौमुदी पत्र के संस्थापक थे। बताइएगा दोस्तों, संवाद कौमुदी पत्र के संस्थापक थे Raja Ram Mohan Roy. Option number one correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं, किस वैदिक ग्रंथ में मंत्रों और देवताओं की प्रार्थना का संग्रह है? बताइएगा, किस वैदिक ग्रंथ में मंत्रों और देवताओं की प्रार्थना का संग्रह है? ऋग्वेद में। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वार्षिक पुष्कर मेला कहाँ आयोजित होता है? बताइएगा, वार्षिक पुष्कर मेला कहाँ आयोजित होता है? Rajasthan. Option number three correct हो जाएगा। हम जल्दी से जल्दी बीस प्रश्नों को कंप्लीट कर लेते हैं। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह में चलते हैं। महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? क्वेश्चन नंबर बारह, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? फिरदौसी। ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। चलिए फटाफट अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर तेरह, महात्मा गांधी ने वर्ष 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किया था। बताइएगा, दांडी से आरंभ किया था महात्मा गांधी ने वर्ष 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ दांडी से किया था। क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं, लोदी वंश की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा, बहलोल लोदी ने की थी लोदी वंश की स्थापना। पंद्रहवां देखते हैं, अकबरनामा किसने लिखा था? बताइएगा दोस्तों, अकबरनामा किसने लिखा था? अबुल फजल ने लिखा था। ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, बंगाल का विभाजन किसके काल में हुआ था? बताइएगा दोस्तों, बंगाल का विभाजन किसके काल में हुआ था? लॉर्ड कर्जन के काल में विभाजन हुआ था। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, निम्नलिखित में कौन नौ पाषाण काल को दर्शाता है? बताइएगा दोस्तों, निम्नलिखित में कौन नौ पाषाण काल को दर्शाता है? ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा, चिराद।
तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठारहवें पे चलते हैं। पुर्तगालियों ने गोवा को किस वर्ष में हस्तगत किया? बताइएगा, पुर्तगालियों ने गोवा को किस वर्ष में हस्तगत किया? 1510 में किया था। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एलिफेंटा के प्रसिद्ध शैल को काटकर बनाए गए मंदिरों का श्रेय दिया जाता है। बताइएगा दोस्तों, राष्ट्रकूटों को दिया जाता है। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। 1817 में हिंदू कॉलेज की कोलकाता में किसने स्थापना किया था? बताइएगा। 1817 में हिंदू कॉलेज की कोलकाता में किसने स्थापना किया? डेविड हेयर ने किया था। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, बीस क्वेश्चन हमारे समाप्त हुए। फिर अगली वीडियो में मिलते हैं।